हाई फ्रेंड्स स्वागते आपका मेरे चैनल पर आज हम सुनेंगे सुरेंद्र मोहन पाठक द्वारा लिखा गया सुनील सिरीज का मज़िदार उपन्यास बक्षक का पार्ट टू प्लीज लाइक शेर सब्क्राइब माई चैनल मिस्टर सुनील कास्निवाल बोला आप जर्नलिस्ट हैं बड़े जर्नलिस्ट हैं सेलिब्रीटी मीडिया पर्चन हैं आपको इस पाबत कुछ करना चाहिए क्या करना चाहिए वहां क्या हो रहा है अपने अकपार के जरिये उज़ागर करना चाहिए आपको राठी की बेजा व इसकी हरकतों का कोई सबूत नहीं, वो नामों निहाद हरकते बेजा है, वाहियात है, आपको कलपाने के लिए वाक्या होती है, इस बात का कोई सबूत नहीं, जनाब नंदन राठी नाम का आपका पडोसी, ब्लास्ट पर मान हानी का दावा ठोकतेगा, लेकिन जब मैं कहता हूँ, हम आपका हवाला देंगे, तो वो आप पर भी दावा ठोकतेगा, वो हडबडाया, उसने नर्वस पाव से विस्की का एक गूट परा, कुछ शन खामोशी रही, ये तो, फिर एक एक वो पड़का, पीदा दिलेरी की हत हो गई, एक शक्ष, अपनी गलत, नाजायज, वाहियात हरकतों से मुझे हलकान करता है, और मैं उसके खिलाब कुछ भी नहीं कर सकता, उसने जानभूज कर ऐसे हालात पेदा किये हैं, कि वो गई रात को रंबाए, मालकों, रमाकान बोला, वो दिन में भी रंबाती होगी, लेकिन दिन में आपकी उसक की तरब तवज्जो नहीं जाती होगी, जो पहले कभी नहीं रंबाती थी, ये बद अपने आप में सबूत है कि पडोस में जो कुछ हो रहा है, इरादतन हो रहा है, मैं उस शक्ष को गरपतार करवाना चाता हूँ, मान हनी के केस के साथ सुनिल बोला, जूठी गरपतारी क शिकायत दर्च कराने पर वो गरपतार हुआ, और बाद में कम्पलेंट में धम न निकला, तो ये जूठी गरपतारी ही होगी, ओ, जिसका खाम्याजा आपको भुगतना पड़ेगा, तो ये बात है, क्या बात है, ये उस शक्ष की मेरे किलाब शाजिश है, यूँ वो जान भूज कर मुझे ठाने कोट कचरी के लिए उकसा रहा है, ताकि मुझे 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 खाता देख सके, मेरी किरकरी होती देखने का सुक पा सके, वो ऐसा क्यों चाएगा, कोई तो वज़े होगी ही, क्या, नाम लीजिए किसी वज़ेगा, उसने नाम न लिया, वो कुछण स तोस्ता रहा, और फिर चिंतित बाउ से बोला, मैं अपनी पशिमानी को नजरदाज कर भी दूँ, तो भी ये बाते किसी और के लिए भी तो परिशानी खड़ी करने वाली है, और किसके लिए, सुनिल तनिक उत्सुपाउ से बोला, उसकी बीभी के लिए, उसके लिए किस वो बिमार है, ऐसी हालत में पड़े किसी शक्ष को अपने सिर पर मौत मडराती लगे, तो कैसा लगेगा, बीभी बिमार है, हाँ, काफी टाइम से बिस्तर के हवाले है, कैसे मालूम, दिखाई जो नहीं देती, अब फाइनली बताए, आप क्या चाते हैं, मैं चाता हूँ, कि उस कोठी में जो हलकान करने वाली बाते वाक्या हो रही है, वो बंध हो, और ऐसा नंदन राठी के कानून की गिरप में आह बिना नहीं हो सकता, आप उससे गिरपतार कराना चाते हैं, नूसेस रोकने का कोई और तरीका हो, तो आप बताइए, गिरपतारी पुलीस का काम है, आपको पुलीस के पास जाना होगा, और उसके खिलाब रिपोर्ट धर्च करानी होगी, पुलीस रमाकान मुँ बिगाड कर बोला, जरूरी इनकी वाही तबाई सुनेगी, सुन सकती है, पडोस की शांती बंग करने का मामला बनता है, इस पिना पर पुलीस इनकी सुन सक और पडोसी पर एक्शन ले सकती है, एक्शन नहीं ले सकती काका बली, पड़ताल कर सकती है, और पड़ताल में उन्हें क्या मालूम होगा, ये क्या तु जानता नहीं, क्या मालूम होगा, रमाकान ने कासनीवाल की तरब देखा, और फिर कंड़पटी से एक उंगली लगा कर उसे दो तिन बार गोल गुमाया मैं पागल नहीं हूँ कासनी वाल गुस्से से बोला मेरा दिमाग खराब नहीं है ऐसा कहकर आप मेरी तोहिन कर रहे हैं मैंने कब कहा रमाकान बोला ऐसा सोच कर भी आप मेरी तोहिन कर रहे हैं आपने मेरी ड्रंक्स की कमजोरी को पकल लिय और समझ लिया है कि नशे में होना और पागल होना एकी बात होती है I may be drunk but not in sense, there is a difference, understand? ओई, ये क्या कह रहे हैं, तुमारे से कह रहे हैं, सुनील बोला, जवाब दो जवाब सुषता तो तेरा मूँ ताकता, सुनील मुस्कराया मेरा गिलास परा होता, तो भी कोई बात थी, अब खाली गिलास से, कोई स्मार्ट बात सूजे तो कैसे सूजे मैं ड्रेंक्स मगाता हूँ, कास्नीवाल हट बड़ा कर जल्दी से बोला खुद कास्नीवाल का गिलास खाली था, उसने अपने और रमाकान के लिए, मिस्की का रिपीट ओडर किया सुनील के लिए अभी भोतल में प्रयाप्त बीयर थी वेटर ओडर सर कर गया, तो कास्नीवाल एकाएक उठ खड़ा हुआ मैं अभी आया, वो अपनी कंड की उंगली उठा कर दिखाता बोला सुनील ने सहमती में सिर हिलाया कास्नीवाल होल में उस तरवाजी की तरब बढ़ चला, जिसके पार क्लोकरूम था वाब भई, पीछे रमाकान बोला, तेरे को सेलिब्रिटी कह रहा था नहीं कहना चाहिए था सुनील बोला, तू खुच सोच, क्या सोचूं किसी ने कभी तुझे अपने खून में कलम डबो कर खत लिखा नहीं, किसी करमावली ने तेरे पर कभी ये इलजाम लगाया कि तू उसके होने वाले बच्चे का बाप है नहीं, क्या हो चुके बच्चे का बाप है नहीं, कभी किसी ने तेरे पर इस्टिंग ओपरेशन किया नहीं, कभी तेरी मॉब्ड सेक्स फोटो छपी नहीं, कभी ऐसा कोई वीडियो रिलीज हुआ नहीं, काला हिरन मारा नहीं, अपनी फैंसी मोटर सैकल से किसी को कुचला नहीं, कभी तेरे घर पर कोई पोने चक करोड रुपय की परामदी वाली सरकारी रेड हुई नहीं, कभी तेरे पास से एके फोटी सेवन बरा मद हुई नहीं, फिर तु काहे का सेलिब्रेटी है बाई नहीं हूँ, तो फिर, नहीं हूँ, तो फिर, फिर ये की जो बात अभी में तुमारे समझाय समझ गया हूँ वो लोटके आय तो उसे भी समझाना मैंने क्या समझाना है कमलया वो कभी होश में इस पाबच सोचेगा तो खुदी समझ जाएगा अब संजीद्गी से एक बात का जवाब दो पूज, हे वो पागल, हो सकता है उसका दिमा की तवाजन खराब हो मेरे को तो वो बराबर लगता है लेकिन मेरी तो, वो ये कहकर बोलती बन कर गया कि पागल होने में और टुन होने में फर्क होता है हम, जिसकी माईयवा अकल ठिकाने हो वो ऐसी बाते करता है कि गाएं के रंबाने की वज़े से परिशानी होती है पडोस उसे मरगट लगता है वहाँ उसे मौत मडराती जान पड़ती है सुनील ने इंकार में सिरहिलाया असल बात बस इतनी जान पड़ती है कि बेताशा पीता है और जब चड़ जाती है तो उसका तसवर अनोखी उड़ाने बढ़ने लगता है अभी तो यही शुक्र समझ कि गाएं के रंबाने की ही शिकायत कर रहा है यह नहीं कहता कि रात को पड़ोस में परियान आस्ती है और वो भी खास उसे हलकान करने के लिए गाएं रात को क्यों रंबाती है मेरा दावा है कि दिन में भी रंबाती होगी हर गड़ी रंबाती होगी क्यों? किसी भी वज़य से एहमेद वजय की नहीं है एक्ट की है गाए रमबाती है रात के सन्नाटे में उसकी तवज्जु उसके रमबाने की तरप जाती है और वो कूद कर इस नतिजे पर पहुंच जाता है कि पडोसी उसे दिन में भूखा रखता है और इसलिए वो रात को खास उसे हलकान करने के लिए रंबाती है हम अभी यह यहां मौजूत है इसे क्या मालुम गाय पीछे रंबा रही है या नहीं ठीक अब अपना ख्याल भी तो बता उस पर भी तो चान अंडाल तू क्या कहता है बंदे की बालकनी में नुक्स है या नहीं हड़का हुआ तो वो बराबर है पशेमान भी बराबर है और यही वज़े उसकी एकस्थेटिव ड्रिंकिंग की जान पड़ती है लेकिन पागल वो मुझे नहीं लगता देखा नहीं था कैसे उसने अपने पागलपन की तरब इशारा पकड़ा और उसपर रियक्ट करके दिखाया जो शक्ष हमें ये समझा सकता है कि इंसैनिटी और ड्रंकनेस में फर्क होता है वो पागल क्यों कर होगा ठीक, मेरे ख्याल से वो किसी टेंशन का शिकार है जिसकी रिलीज के लिए वो ठ्रिंग करता है लेकिन टेंशन तो रिलीज होती नहीं नशे में कालपनिक शक्ती प्रबल हो जाती है यानि की गाय उसकी कलपना में रंबाती है अब क्या कहूं वो ही कहता है की गाय रंबाती है पता नहीं सच में रंबाती है या नहीं वो तो और भी बहुत कुछ कहता है अगर कोई और बात उसका वहम हो सकती है तो ये गाये के रंबाने वाली बात भी उसका वहम हो सकती है यही बात है अब तू क्या करेगा? उसे पुलीस के पास जाने की राय दूँगा पिलीस को उसकी बाद पर एत्पार आ गया तो आगे जो करेगी पिलीस करेगी मुझे मालूम है पुलीस क्या करेगी क्या करेगी उसका सौंग एंड डांस टामा सुनकर उसे पागल करार देगी और यहां तो किसी दिमागी बिमारियों के डॉक्टर के पास चाने की राय देगी यहां खुद ही पागल खाने में भरती करा देगी ऐसा नहों इसका एक तरीका मेरे जेहन में है क्या यह की यह किसी दाना आला दिमाग तजुर्बे कार सक्त मिजाद पुलिस अधिकारी के पल्ले में न पड़े ऐसा कैसे होगा नाट शोर पुलिस चोकी का इंचार्ज पहले सब इस्पेक्टर अनिल कपूर था अगर वो अब भी भी वहीं तेनात हुआ तो मुझे उमीद नहीं कि पुलिस की हाजरी बने से हमारे मेजबान के साथ कोई बड़ा हाथसा होगा बलकि मैं खुद सुनिश्टित करता हूँ कि ऐसा हाथसा न हो क्या करेगा पहले तो यही मालुम करता हूँ कि अनिल कपूर अभी भी नार्चोर चोकी का ही इंचार्ज है या नहीं हुआ तो उससे भाद करता हूँ कर सुनिल ने मोबाईल के लिए जेब में हाथ डाला तो उसके चेहरे पर वित्रशना के बाओ आए की होया रमाकान बोला मोबाईल सुनिल ने उतर दिया लगता है ओफिस में रह गया दूर फिटे मूँ कभी कहीं रह जाता है तो कभी तू उससे चार्च करना बूल जाता है तेरे जैसे आतमी के पास तो मोबाईल होना ही नहीं चाहिए नहोने जिसा ही है तुमारा मोबाईल कहां है उपर बैडरूम में मैं कलब में होता हूँ तो मोबाइल पास में नहीं रखता लोग बाग खामखा बेजा चाटते हैं मैं तुमारे आपिस से फोन करके आता हूँ जम जम करके आ गोली किदी दे कहने किदे सुनिल उठा और वहां से रुक्षत हुआ सुनिल वापस लोटा तो उसने कास्निवाल को टेबल पर मौजूद पाया कास्निवाल उसके वापस बेट जाने तक खामोश रहा और फिर यग्रबाउस से बोला अब आप क्या केते हैं मिस्टर सुनिल आपकी राय में मुझे क्या करना चाहिए मेरी राय में सुनिल बोला अपनी कंप्लेंट के साथ आपके पुलीस के पास जाने में कोई हर्च नहीं है पुलीस के पास वो संग्दिद बाउस से बोला हाँ यानि कि आप अपने पेपर में इस बाबत चापने को तया नहीं जनाब अभी ये निूजवर्दी बात नहीं है अभी इस बाबत हम कुछ चापेंगे तो क्या बलास्ट क्या में और क्या आप सब मुश्किल में होंगे मुसीबत खुद आए तो आए उसे बुलाने में इन्वाइट करने में किधर की समझतारी है ओ दूसरा काम आप ये भी कर सकते हैं कि पड़ोसी के खिलाब सीधे कोट में जा सकते हैं लेकिन ये आसान रास्ता होने के भावजूद मुश्किल रास्ता अक्तियार करने जैसा होगा आसान रास्ता यानि की पुलीस जी हाँ कोट में उल्टी पड़ गई तो आप मुझे ही कोसेंगे कि मैंने आपको कोट में जाने की राय दी और पश्टाएंगे कि किसी काबिल वक्तिल की राय हासिल करने की जगे आपने मेरे से राय हासिल की पुलीस के पास जाने से ऐसा नहीं होगा नहीं होगा बड़े यकीन से कह रहे हैं वो इसलिए कि आपकी यहां सी गैर हाजरी के दोरान मैंने नाटशोर पुलिस चोकी में फोन लगाया था चोकी के मौजूदा इंचार्ज अनिल कपूर से मेरी मामूली वाकफियत है जिसकी रूम में मुझे उमीद है कि वो आप से ठीक से पेश आएगा और ऐसा कुछ करेगा कि उसके किये से आपको कोई परेशानी न हो चोकी से मुझे मालूम हुआ है कि सब इस्पेक्टर अनिल कपूर इत्थफाक से यहां पुलिस हैटकॉरटर में आया हुआ है ओश शाम तक यहीं रहेगा आपकी जानकारी के लिए पुलिस हैटकॉरटर मुगल बाग में यहां से 20 मिनट के फासले पर है आप अभी वहां चले जाएए मैं चला जाऊं वो हाट बढ़ाया हाँ अनिल कपूर को आप वहां अपना इंतजार करते पाएंगे वो इंकार में सिर हिलाने लगा क्या हुआ सुनिल तनिक हैरानी से बोला मैं नशे में हूँ वो मेरी मोजुदा हालत का गलत बतलब निकालेगा वो मेरी बातों को एक बेवडे का प्रलाप समझेगा हे तो सही यह प्रोब्लम जिसका हल आपके पास है मेरे पास मेरे पास क्या हल है आप मेरे साथ चलिए क्या? वो सब इस्पेक्टर आपका वाकिपकार है आप साथ होंगे तो वो मेरी बात की तरफ बहतर तवज्जो देगा क्रपा निदान मैंने भी तो गूट लगाया है आपने सिर्फ एक गुट लगाने में शुमान नहीं होती मेरे चार लार्ज के मुकाबले में आपका बियर का एक किलास किसी गिंती में नहीं आता लेकिन मिस्टर सुनील प्लीज उंगली पकड़ कर रमाकान बोला पोचा पकड़ने वाली बात कर रहे हो मालको मैं एहसान की धर्खवास्त कर रहा हूँ मैं आपकी नवाजिश को कमपंसेट करने के लिए तयार हूँ कैसे करेंगे सुनील तनिक विनोधपुन स्वार में बोला ये गोशना करके कि शाम की धावत भी आपकी तरफ से नहीं तो जवाब में उसने अपना हजार और पांसो के नोटों से ठसाठस भरा हुआ पटवा निकाल कर सुनील के सामने मेज पर रख दिया प्लीज हेल्प यूर्सेल्प वो बोला आप जानते हैं सुनील शुश्क स्वार में बोला ये हरकत करके आप अपनी दिवानगी को मोहरबंद कर रहे हैं जी एसा वो ही शक्ष कर सकता है जिसका सच में ही दिमा की तवाजन खराब हो आप अभी पुर्जो लहजे में दावा करके हटे हैं की तो नहोने में और पागल होने में फर्क होता है और मैं आपके दावे की तस्तीक करके हटा हूँ लगता है मुझे आपकी बाबत अपनी ओपिनियन रिवाइस करनी पड़ेगी नहीं नहीं उसने जपटकर बटुआ उठाया और उसे वापस अपनी जेब के हवाले किया आई एम सौरी आई एम रिली सौरी पागल मायवा रमाकान बुन बनाया कौन सुनिल बोला ये तू बुतनी दा खोटी अकल लगदव की कदर करना नहीं जनता ओके सौनिल यू बोला जिसे रमाकान के विरोध में वो बात कह रहा हूँ मैं आपके साथ चलने को तयार हूँ थैंक्यू सर कास्निवाल उछल कर खड़ा हुआ और हर्षिद बाउ से बोला एंड गॉड ब्लेस यू सर जा रहा है रमाकान बोला हाँ सुनिल बोला यानि की बात छुड़ाय जा थे यही समद लो जानता है इसे जस्पाती जुबान में क्या कहते हैं क्या कहते हैं लाई बेकदरा नाल यारीते तुट गई तड़ाक करके मैं हमेशा के लिए नहीं जा रहा यानि की लोट के आएगा हाँ फेर तो जुन्दा रहा पुतरा जवानिया माने सुनिल और कास्टनीवाल पुलिस हैटक्वाटर पहुचे रिशेप्शन से दरफ्यात करने पर उनने मालूम हुआ कि सब इस्पेक्टर अनिल कपूर ग्राउन फ्लोर में ही एक कमरे में मौजूद था वे उस कमरे में पहुचे तो उन्होंने उसे एक ओफिस टेबल के पीछे एक कुर्सी पर बैठे पाया हलो सुनिल मुस्कुराता हुआ बोला मैं तुम मत बताना अनिल ने उसकी बात काटी मैं खुद कैस करूँगा अच्छा हाँ तुमारा नाम सुनिल है तुम आदमी हो शंकरोट पर रहते हो अकाउंटेंट की सरकारी नोकरी करते हो और हमारी पहली मुलाकात कुछ अर्सा पहले यहीं हुई थी बात है जोक मारा धरोगा जी ने वो हसा नहीं फिर बोला मैं कोई जोकिस्तान से आया हूँ जो जोक मारूंगा भीक अब बोलो क्या चाहते हो बलकी पहले बेठो तश्रीव रखो दोनों उसके सामने पड़ी दो विजिटर्स चेयर पर बैठ गए ये मिस्टर चिराक कासनिवाल है सुनील बोला नाट शोर में रहते हैं जहांके कि तुम चोकी इंचार्ज हो और जो चाहते हैं ये चाहते हैं क्या ये नाट शोर की 43 नंबर की कोठी में रहते हैं इनके पडोस में 42 नंबर कोठी में नंदन रठी नाम का एक शक्ष रहता है, जिससे ये तंग है, क्यों तंग है? उसके पास एक गाय है, जो राद बिरात रंबाती है, बस यही तंगी है, और भी बात है, लेकिन एहम बात यही है, अजीब एतराज है, गाय रंबायगी नहीं तो क्या गाना गायगी? आप समझने की कोशिश कीजिए, कास्निवाल तनिक आविश्पुन स्वार में बोला, क्या समझने की कोशिश करूँ? जैसा कि मिस्टर सुनिल ने कहा, और भी तो बाते हैं, और क्या बाते हैं? तफसील से बताए, कास्निवाल ने कलब में कही अपनी बात दोहराई, हम, कास्न गिरपतार हो ताकि ये बेहुदा हरकते बंध हो इस त्यूसेस पर अंकुष लगे गिरपतारी से और कैसे मैं आपसे पूछ रहा हूँ हाँ यानी वंटू का फोर नहीं चाते सीधा फोटी फोर चाते हैं जी गाय हमेशा रंबाती है लगातार रंबाती है पड़सों से तो र रंबा ही रही है लगातार तो नहीं रंबाती बीच-भीच में खामोश हो जाती है लेकिन फिर रंबाने लगती है क्यों रंबाती है मैंने बताया तो है पड़सी मुझे हलकान करना चाता है इसलिए वो जान-बूच कर गाय को दिन में बूखह रखता है ताकि वो रात को और मैं खीजूं, चुंजलाओं अपने बाल नोचूं। आपको कैसे मालूम है कि आपका पडोसी इरदतन गाय को बूखा रखता है, आप उस पर गाय पर मतवातर वोच रखते हैं। नहीं, तो कैसे जानते हैं, मेरा, मेरा अंदाजा है। पडोसी क्यों आपको हलकान करना च चाता है। मुझे ही नहीं, अपनी बीबी को भी चोकी बीमार है। बीबी को भी सही, लेकिन क्यों, उसका मक्सद क्या है इस हरकत के पीछे। मुझे क्या मालूम। इस पाबद अपना कोई अंदाजा ही बताईए। नहीं, मेरा कोई अंदाजा नहीं। लेकिन उसके मन में कुछ तो होगा वरना क्यों वो इस न्यूशेश को कंट्रोल नहीं करता यू माहूल खराब करता पड़ोसी की शांती बंग करना आपके कानून के किसी कैदे से तो वर्जित होगा ये तो सही So there you are गाय क्यों रंभाती है एसी गाय को तो गाय स्थान में होना चाहिए मेरी चोकी के इलाके में क्यों आ गई आप कबसे वहां रह रहे हैं दो महिने से 43 नंबर कोठी आपकी अपनी है नहीं किराय की है और पड़ोस की कोठी जिसका नंबर आपने 42 पताया था वो नंदन राठी की है मुझे मालूम नहीं अमीर आदमी है वो शक्ष अमीर ही होगा क्योंकि नार्थ्षोर इलाका ही ऐसा है वहां के तो सबी भाषिन दे अमीर है पड़ोस की कोठी मेरी कोठी से तीन गोणा बड़ी है इतनी बड़ी कोठी में रहता शक्ष पैसे से तंग तो नहीं हो सकता पैसे से रुत्बा बनता है रसुग बनता है इसे शक्ष पर मैंने सीधे ही कोई एक्षन ले लिया तो वो मेरा वन्टू का ट्वैल कर देगा आपका मतलब है आप उसके खिलाब कोई कदम नहीं उठा सकते सीधे नहीं उठा सकता फिर क्या भाइदा हुआ कास्नीवाल बड़ बड़ाया फिर तो धरोगा जी कुछ कह रहे हैं सुनील बोला उनकी बात खत्म नहीं हुई कास्नीवाल खामोश हो गया पहले तप्तिश करनी होगी अनिल कपूर आगे बड़ा फिर उसे मौकिक चेतावनी देनी होगी कोई फाइदा नहीं होगा कास्नीवाल अशंतोष के स्वार में बोला चे मेरे ख्याल से अगर पडोसी को हलकान करती है तो गय के मालिक को मजबूर किया जा सकता है कि वो गय का रंभाना बन कराए गाय का रंबाना जारी रहने से कास्टनीवाल साहब गंबीर नर्वस ब्रेकडाउन के शिकार हो सकते हैं इतना शायद नहों कास्टनीवाल खंकार कर गला साप करता बोला लेकिन आज जिस्तों मैं भराबर हूँ मेरी लिमिटेशन से अनिल कपूर बोला जिनकी रूमें मैं दस्तूर में ही कदम उठा सकता हूँ मेरे लिए ये सावदानी बरतना जरूरी है कि जाने अन जाने में किसी रुत्वे वाले शक्ष को, किसी बड़ी हैसियत वाले शक्ष को अपना एनिमा न बना बेठूँ क्या सुनिल के मुँ से निकला बै, एनिमा, दुश्मन, शत्रू ओ, एनिमी, वो छोटा सा मामूली शत्रू होता है बड़ा शत्रू एनिमा होता है सॉरी, ये फर्क मुझे नहीं मालूम था कोई बात नहीं, मैं चोकी से किसी को बेजूँगा जो इस चंदन राठी से बात करेगा नंदन, कास्निवाल बोला, नंदन राठी वही, जो उसे राय देगा कि अगर गाय बीमार है तो वो उसे किसी वेटरनिटी होस्पिताल में भर्थी कराए और उसे तबी वहां से वापिस लाए जब वो ठीक हो गई हो और उसके रंबाने की शटनिंग हो गई हो ठीक है कास्निवाल ने आनिश्चित बाव से सिरहिलाया अब मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कीजिए इतनी सी बात को आप थाने कोट कचरी का मुद्दा क्यों बनाना चाहते हैं क्या मतलब इस बाबत पाडोसी से सीधे बात करने में क्या प्रोब्लम है नहीं मैं उसके मुँ नहीं लगना चाहता क्योंकि आपके उससे अच्छे संबन नहीं है कोई डिस्टिबूट है जी अदावत है अनबन है ओह डिस्प्यूट जवाब दीजिए यही समझ लीजिए फिर भी बात तो की जा सकती है नहीं मैं अपनी इज़्जत को खत्रे में नहीं डाल सकता इतनी सी बात पर वो आपको भेज़त कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है मैं उसके मुँ लगना अफोर्ट नहीं कर सकता मुँ न लगिए फोन पर बात कर लीजिए नो चिठी लिख दीजिए माई डियर सर आप मेरे पडोसी को नहीं जानते वो मुझे अपनी कोठी से धक्या देगा फोन पटक देगा चिठी फाड के फेग देगा और फिर ऐसा इंतजाम करेगा कि गाए पहले से जादा और जादा रंबाए वो मेरी लाचारी पर खुश होगा और अपनी बीबी को बताएगा कि कैसे कास्निवाल खामोश हो गया क्या कैसे अनिल कपूर बोला अपनी बात मुकमल कीजिए उसकी खामोशी भंग न हुई तुम चोकी से कोई आदमी बेशते हो विशय परिवर्तन की गरत से सुनिल अनिल कपूर से सम्भोधित हुआ नंदन राठी तुमारे आदमी की राय पर अमल नहीं करता तब तो कोई एक्शन लोगे हाँ अनिल कपूर बोला तब तो लेंगे क्या वन्टू कर ट्वेल कर देंगे फोर नहीं मैं जब करने पे आता हूँ तो वो गर्व से बोला तो सीधा ट्वेल करता हूँ ट्वेल वन्टू आजू बाजू बढ़िया अब जरा लोकल जुबान में समझाओ क्या करोगे एफाई यार दर्च करेंगे उसे पकड मंगवाएंगे जमानत देंगे फिर कोट में केस ताखिल करेंगे उस तोरान कास्नीवाल बोला गाय रंभाती रहेगी रंभाती रहेगी तो वो आपके लिए सिर्दर्द नहीं बनेगी क्योंकि उसे भी तो पकड मंगवाएंगे ऐसा नहीं हो सकता कि वो गिरपतार हो और उसकी जमानत नहो ऐसा किसे हो सकता है दिस इजे पैंटी बेलेबल ओफेंस लेकिन मिस्टर कास्नीवाल ये हिंदुस्तान है दांदली स्तान नहीं है अगर आप दांदली चाते हैं तो हिंदुस्तान में क्यों रहते हैं जाके दांदली स्तान में रहिए जहां से लगता है कि आप आए हैं कास्नीवाल ने बेचेनी से पहलू बदला फिर उसने सुनिल की तरब देखा तरोगा जी ठीक कह रहे हैं सुनिल आश्वशन के स्वार में बोला इनने अपने प्रोसीजर से काम करने दीजिए ऐसा वो संग्दित बाव से बोला हाँ ठीक है फिर आप कहते हैं तो मैं कहता हूँ ठीक है मीटिंग समाप्त हो गई अगले रोज मंगलवार को सुनिल ब्लास्ट के ओफिस में अपने कैबिन में मौझूद था चबकी रमाकान के वहां कदम पड़े सुनिल की निगा अनायासी वल्कलोग की तरप उठ गई पोने बारा बजे थे नमस्ते वो बोला नमस्ते रमाकान बुनबुनाया के नमस्ते की है या इत्मारी है नमस्ते की है नमस्ते ऐसे होती है और कैसे होती है खड़ा होके सिर नवाके हाथ जोड़के और कह हमगर साजन आए सुनिल हसा हस्याई कंजर पैठो रमाकान एक विजिटर चेहर्स पर धेर हुआ और अपना चार मिनार का पैकेट निकाल कर एक सिगरेट सुलगाने में मक्षूल हो गया क्या हुआ सुनिल तनिक विनोधपुन्ट स्वार में बोला नींद आई ही नहीं या जल्दी खुल गई माईयवा चुलाय दिया मस्करिया मा बेननाल कैसे आए तेरी एक चिठ्थी आईये मेरी चिठ्थी कहां यूद क्लब में मार्फद यूद क्लब बेजने वाला कौन है सोच कास्निवाल वही रमाकान ने उसके सामने पांच कुड़ा साथ का एक मजबूत पीला लिफापा रखा कूरियर से आई है उपपर वेरी अरजन डिलिवरी लिखा है अब खोल इसे और बता क्या लिखा है मैं सस्पेंस में मरा जा रहा हूँ इसलिए नींद हराम की हाँ खुद आने की जहमत क्योंकि मुझे बुला लिया हुता तू पता नहीं कब आता चिठी खुद खोल ली होती ओए कमलया तेरी चिठी में कैसे खोल लेता वो भी सुभय के वक्त चपकी में नशे में भी नहीं होता सुनील ने लिखाफा खोला बीतर तीन आईटम थी एक वसियत एक उसके नाम कासनीवाल की चिठी तीसरी आईटम हेरान करने वाली थी वो हजार हजार के नोटों की सूरत में पचास हजार रुपए थे सुनील ने तीनों चीजे रमाकान्त को दिखाई पहले चिठी पड़ वो बोला सुनील ने बोल बोल कर चिठी पड़ी लिखा था डियर मिस्टर चक्रवती इस पत्र के साथ पचास हजार और मेरी वस्यत संगलन है वस्यत मैंने आदी से अंतक खुद लिखी है और आपकी राय के मताबिक यू लिखी गई वस्यत पर गवाई की जर्रत नहीं होती फिर भी मैं चाहता हूँ कि एक गवाई इस पर आप कर दें और दूसरी मिस्टर रमाकांत से करा दें आपसे धर्खवास्त की वज़य ये है कि मैं इस शहर में अजनबी हूँ और आप दोनों के सिवाए यहां किसी को नहीं जानता साथ में पचास हजार रुपए इसलिए हैं कि जब वस्यत को प्रोबेट के लिए कोट में पेश करने का वक्त आए तो आप कोई काबिल वकील वस्यत में दर्ज बेनी फीशेरी वारिस के हक में खड़ा कर सके संबव है सगलन रकम काबिल वकील की फीश कवर करने के लिए काफी न हो इस संदर्ब में वस्यत में प्रावदान है कि वकील की बाकी फीस मेरी चल अचल संपती में से अधा की जाए वस्यत में मेरा एकी वारिश तर्ज है जो की वकील की अत्रिक फीस काट कर मेरी तमाम की तमाम चल और अचल संपती का स्वामी होगा दूसरे अब मुझे मालूम है कि गाय क्यों रंबाती है सद दन्यवाद विनित चिराक कास्निवाल सुनील ने चिठी मेच पर डाल दी वस्यत भी पड़ प्रमाकान मंत्र मुख बाव से बोला सुनील ने चिठी की तरह वस्यत को भी बोल बोल के पड़ा वस्यत में उसने मिसेज नंदन रठी को अपना इकलोता वारिस करार दिया था प्यारियो प्रमाकान बोला अब मुझे इस बात में कोई शक नहीं रहा कि वो अत्मी पागल है दिवाना है सिर्फ राहे और और वो सब भी है जो वो लोग होते हैं जिनकी अकल गास चरने चली गई होती है वो केसे पूशता है वो केसे तुझे नहीं दिख रहा वो केसे एक तो वस्यत में गेर की बीबी को अपना वारिस बना दिया और दूसरे वस्यत तुझे बेजने के साथ में पचास हजार रपे नत्थी कर दिये अब तु वस्यत को फाड़ के पूड़े में फेक दे और अकम अपनी जेब में रख ले तो वो आकर तुझे ऐसा करने से रोक लेगा नहीं लेकिन उसे मालुम है कि ऐसा होने की नौबत नहीं आएगी क्यों नहीं आएगी क्योंकि उसे मेरे पर एतबार है क्यों एतबार है तुने उसे अपने एतबारी होने की कोई सरकारी सनद दिखाई उसका सूपीरियर जजमेन ये कहता है कि मैं काबिले एतबार शक्ष हूं और तुमसे बहतर कौन जानता है कि उसका जजमेन इतना चोकस और दुरुस्त है अब ज़रा सोचो जो शक्ष एक छोकस और दुरुस्त भिसला कर पाने की केफियत रखता है वो पागल दिवाना सिर्फरा वगेरे क्योकर हो सकता है ओए मा सतके कई बाते थ्योरी में ही ठीक होती है प्रैक्टिस में ठीक नहीं होती अब छोड़ो वो किस्सा वो पागल है या नहीं ये आने वाला वक्त बहुत जल्द स्थापित कर देगा इस वक्त काबिले गोर बात कोई और है क्या शनिवार को जब उसने वसियत का जिक्र किया था तो उसने मिसेज नंदन राठी को अपना वारिश बनाने की मन्शा जाहिर की थी और खास तोर से पूच्छा था कि बाद में अगर मालूम पढ़ता है कि जिस ओरत को मिसेज नंदन राठी बताया जाता था वो हकीकत में राठी की बीबी नहीं थी तो इस बात का उसकी वस्यत पर क्या असर पड़ेगा वस्यत की बेनी फिशरी मिस्यद नंदन राठी की भ्याता भी भी नहीं निकलती तो क्या होगा याद आया हाँ लेकिन जब वो औरत इजद्दार लोगों के इलाके में एक इजद्दार शक्ष की बीबी बनकर रह रही है तो वो क्यों उसकी बीबी नहीं होगी वो जुदा मसला है किसी औरत के किसी मर्द के साथ रहने होने से ये इस्थापित नहीं हो जाता कि वो उस मर्द की बीबी है न सही प्यारियों लेकिन ऐसा होने की कोई वजय भी तो होनी चाहिए होगी, होगी कोई वजय, क्या? कोई भी, धरजनों वजय मुनकिन है, मसलन मौडन जमाना है, जिन में लीविन माशुक का रिवाज है, मसलन राटी की पहले से बीबी होगी, जिससे तलाक होना अभी बाकी होगा, या मुनकिन न होगा, क्योंकि बीबी तलाक के लिए राजी नहीं हो रही होगी, या उग है वड़े बापा जी, जो नहो जाए थोड़ा है, बात तो तेरी ठीक है, बरहाल मैंने ये जिकर किसी और वज़े से छेड़ा था, किस वज़े से, शनीवार को जब उसने भतोर वारिस मिसस्ज नंदन राठी का जिकर किया था, और ये शंका जाहिर की थी कि वो औरत मिसेज राठी बनकर पडोस में रह रही थी वो औरत असल में मिसेज राठी नहीं थी तो तब मुझे लगा था कि वो शंका नहीं जाहिर करा था यकिनी तोर पर जानता था कि वो औरत राठी की बीबी नहीं थी इसलिए मैंने उसे राय दी थी कि अगर वो अपना वारिस का जिकर मिसेद नंदन राठी जो की आजकल 42 नाशोर के निवासी मिस्टर नंदन राठी के साथ भतोर उसकी भीबी रह रह रही थी कि तोर पर करेगा तो किसी कन्फ्यूजन की गुंजाइश नहीं रहेगी लेकिन उसकी जो वसियत इस वक्त हमारे सामने है उससे जाहिर होता है कि उसने ऐसा नहीं किया उसने अपने वारिस को नंदन राठी के साथ भतोर उसकी बीबी रह रही औरत नहीं लिखा 42 नाटशोर वासी नंदन राठी की विदीवत प्याता बीबी लिखा है और पते का जिक्र राठी के घर के तोर पर किया है बीबी के घर के तोर पर नहीं दोनों बातों में फर्क है जमीन आस्मान का फर्क है वस्यत के लागू होने का वक्त आने पर अगर ये बात उजागर होती है कि वो औरत जो 42 नाशोर के पते पर नंदन राठी के साथ रह रही है हकीकतन में उसकी बीबी नहीं है और 42 नाशोर कम्यूनिटी प्रोपर्टी नहीं है तो उसकी विरासत तो गई तेल लेने इस वस्यत की तहरीर नंदन राठी की विदीवत ब्याहता बीबी को वारिश करार देती है जो की पता नहीं कौन है कहा है ये किच-पिच कैसे हुई ये कास्निवाल तेरी बात न समझा या तेरी बात को तहरीरी जामा पहचाने में उससे चूक हुई पता नहीं बाकी हर बात तो वो भराबर समझा था प्रमाकांत कुशन सूचता रहा और फिर बोला यार अभी तो बेटी बापी के गर में है उसे फौन कर और बात का खुलासा करने को बोल नमबर मालूम है नहीं लेकिन एक्सचेंज से मालूम हो जाएगा मामूली काम है सुनिल ने सहमती में सेर हिलाया और फौन की तरफ हाथ बढ़ाया पहले ही फौन की घंटी बज़ उठी उसने कॉल रिसीव की तो लाइन पर वन्टू का ट्वैल अनिल कपूर को पाया यार तुमारा यार तो शर्टिया पागल है वो बोला उसको बोलो पागलिस्तान शिप्ट कर जाए वरना यहां उसके लिए प्रोबलम होगी किसकी बाते कर रहे हो चिराक कासनीवाल की बात कर रहा हूँ और किसकी बात कर रहा हूँ क्या हुआ वो तो वन्टू का वन हंड्रेट फोर करता है नाहक इतनी लंबी हाग दी की गाय रंबाती है मैंने गाय के मालिक नंदन राठी से बात की है जिसने गाय के राद बिरात रमबाने वाली बात की पुरजोर मुखालपत की है वो तो ये भी कहता है कि ये इलजाम लगाने वाला शक्ष खतरनाक पागल है और पागलपन में इतना वाइलेंट हो जाता है कि खून तक कर सकता है नंदन राठी उसका पडोसी ऐसा कहता है हाँ, कब कहा उसने ऐसा अभी कहा, मेरे सामने बेटके कहा वो इस वक्त तुमारे सामने बेठा है हाँ, कहा नाजशोर चोकी पर नहीं, हैटकौाटर में वहीं, कल जहां तुम और कासनी वाल मेरे से मिले थे वहाँ केसे पहुच गया चोकी ही पहुचा था लेकिन मुझे आज भी यहाँ हैटक्वाटर में काम था इसलिए वो मेरे पीछे यहाँ चला आया खासी जैमत की नेक शहरियों को ऐसी जैमत से एतराज नहीं होता मैं उससे बात करना चाहता हूं तुम क्या बात करना चाहते हो मैं उससे रमबाती गाय के बाबत बात करना चाहता हूं उसके वाइलेटली पागल पडोसी के बाबत बात करना चाहता हूं तुम प्लीस उसे रोक के रखना मैं गोली की तरव वहाँ पहुच रहा हूं ठीक है सुनील ने रिसीवर क्रेंडल पर पटका और अमाकान की तरप आक्रशित हुआ मैंने फोरन पुलिस हेटक्वाटर पहुचना है वो बोला वड़े बापा जी से मेरी धर्क्वास थे की वो थोड़ी देर और यहां रुके और मेरे पीछे कास्णीवाल का फोन नमबर ट्रेस करके उससे बात करे क्या बात करूँ, क्यों बात करूँ, मैं क्या तेरी तरह यहां का मुलाजिम हूँ यार तो हो, वो तो हूँ, यारी से सर्दारी होती है मालुम, मेरे से सिक्कर मुझे ही सिखाता है मालुम है तो हुज़त किसलिए धीक है मैंने उससे फोन किया अब आगे उचर उससे बोलना कि उसका पडोसी उसके लिए ऐसा पंगा खड़ा कर रहा है कि उस पर उल्टी पढ़ने का अंधेशा है इसलिए वो कुछ अर्से के लिए अपनी कोठी से फोरन कहीं शिप्ट कर जाए कहां? कहां शिप्ट कर जाए? कहीं भी यहां राजनगर में आ जाए और आकर किसी फरजी नाम से किसी होटल में मुकाम पाए लेकिन जहां मुकाम पाए उस जगह की खबर तुमें जरूर करे वो मेरी बात मानेगा उसके फायदे की बात है क्यों नहीं मानेगा क्योंकि पागल है ठीक है नहीं मानेगा तो बाड में जाए ये ठीक है हेटकवाटर के पिछले रोज वाले ही कमरे में सब इसपेक्टर अनिल कपूर मوجود था उसके सामने जो शक्ष पेठा हुआ था सुनील ने गोर से उसका माइना किया वो एक हटा-कटा कदावर आदमी था जो की चालिस के पेटे में जान पड़ता था परिचे और अभिवादों का अधान प्रदान हुआ तो नंदन राठी बारी थेटिकल आवाद में बोला तुम वो हो सुनील वो सुनील क्या मतलब सुनील शुष के स्वार में बोला जिसकी शेय पर कासनी वाल उच्छलकूत कर रहा है मैंने उसे कोई शेय नहीं दी और उसकी किसी उच्छलकूत की मुझे कोई खबर नहीं वो तनी खड़ बढ़ाया और फिर बोला सुना है तुम प्रेस रिपोटर हो धीक सुना है कासनी वाल तुमारा दोस्त के से बन गया नहीं बन गया परसों से पहले मैंने उसकी कभी सूरत भी नहीं देखी थी तो फिर ओ, क्या ओ लगता है किसी चटपटी न्यूज के फिराक में हो न्यूज की फिराक में तो मैं हमेशा होता हूँ न्यूज हंटिंग मेरा कारोबार है न्यूज हंटिंग दूसरे के फट्टे में टांग अडाकर करते हो वो भी एक तरीका है और भी कई तरीके हैं आपका इरादा जर्नलिस्ट बनने का है क्या वो हड़ बढ़ाया नहीं तो फिर मेरे कारोबार के बाबत इतने सवाल किसलिए कोई वज़े नहीं Let's drop the subject Yes, let's सुनी एक्षन ठिटका और फिर बोला अब बताईए क्या किस्सा है किस्सा, कैसा किस्सा आपकी गाय का किस्सा क्यों रंबाती है तुम क्यों जानना चाते हो बंदा नवाज हर गेर मामुली बात न्यूज है और जो न्यूज है उसमें मेरी निस्पत है खुद इस बात की तस्तिक करवा चुके है सुनील ने अनिल कपूर की तरब देखा नहीं रंबाती बाई अनिल कपूर बोला वो तो गाय है गाय वो तो वो है ही आज की कहानी बस यहीं तक कहानी का अगला बाग जानने के लिए बने रहे मेरे साथ अगर यह नाविल आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेर, सब्क्राइब मैं चैनल